विपक्ष वाले जो है कॉंग्रेस वाले इतने दिन सत्ता में रहे फिर इस देश में क्यों बेरोजगारी रही कॉंग्रेस पार्टी सत्तर साल सत्ता में रही अगर रोज सब को रोजगार देती थी तो बेरोजगारी का विशय नहीं आता था लेकिन ठीक बात है हमारी सरकार स काड़ी 8 साल से यहाँ मतब देश में मोदी मानने मोदी सरकार काम कर रही है और बहुत सारे लोगों को रोजगार अभी पच्छाट्राजार लोगों को रोजगार देने का एक फुगराम हात में ले लिया था और पूरे तीन चार साल में दस साड़ी दस लाग लोगों को रोजद कार सरकारी नुक्री देने का बी संकल्प हमारे सरकार का है गई ही दूसरा आलस्मनिर्बर भारत के माइधयम से जो प्रावेट करने का वी काम हमारे बहुत बड़ा जोर्दार शुरू है जब भारत ऺचार एक मुद्रा योजना है तो मुद्रा योजना पचास हजार रुपई से लेकर दस लाग रुपई तक विदावड ग्यारेंटी लोन देने के आदेश मालने मोधी जी ने बैंकों को दे दिये है और अभी तक कम से कम 36 करोड से जयादा लोगों को लो न मिला है इसका मतलब 36 करोड नहीं तो कम से कम 50 करोड से जयादा लोगों को वहां रोजगार मिला है है रोजगार नहीं दिया है लकुल ही और इसलिए मुझे रखता है कि इपगश करते रहता है वह इतनी सरकार पर रोजगार फाटानी क्लिए काम कर रही है। गरीब हटाने के लिए हमारी सरकार काम कर रही है और सब के हाथ में रोजगार देने की भूमिक हमारी है और इंडियन एकोनोमी इस बेस्ट एकोनोमी इन दे वर्ल्ड मतलब अभी अपनी डेवलब हो रही है तिक उसके बावजूद भी जो गाओं में आज भी समझ आई है उस सारी निरने अच्छे लिए इसलिए दुबारा मतलब माननी विजीपी की सरकार उत्तर प्रदेश में आई है तो यहां कोरोना कारेकाल में बहुत बड़ा काम हुआ है बहुत सारी लोगों को देने का काम हुआ आजसी करोड लोगों को फ्री में आनाज देने का काम दो धाई साल तक चलता रहा अभी भी मत डुध हो चल रहा है दिवाली तक प्रद्धा था इसे तरह अगरीब लोगों को मदद करने कि हमारे मूदी सरकार की कुशिस है योगी आदितना जी की सरकार की कुशिस है और हम गरिबों को मदद करना चाहते हैं